एक बार फिर किसान सड़कों पर हैं, संघर्ष कर रहे हैं और सवाल कर रहे हैं कि हमें कब न्याय मिलेगा। जो 700 किसान शहीद हो गए हैं, मुआवजा कब देगी मोदी सरकार? और ये भी कह रहे हैं MSP गारंटी कानून कब बनेगी। इसी तमाम मुद्दे पर बातचीत करने के लिए Janmanch News से जुड़ चुके हैं क्रांतिकारी nanda bhai rajput. स्वागत है आपका।
जिंदाबाद।
सड़क पर फिर किसान, क्या कहेंगे आप?
हैं? सड़क पर किसान, क्योंकि सरकार है बेईमान, समझे नहीं? अब बन जाओ फिर से आदिवासी और निकालो तीर कमान और डाल दो पिछवाड़े में टाइम से, उछाल दो इन्हें, तब तो हमें हमारे अधिकार मिलेंगे, नहीं तो बेकार हो तुम। भाई हमारे अधिकार सारे छीने जा रहे हैं। किसानों की स्थितियां क्या करी, साढ़े तेरह तेरह महीने जब किसान आंदोलन करेगा तो खाएगा कमाएगा कब? पहले नंबर तो MSP की तो रेट दिया ही नहीं किसी ने, पहले ना कांग्रेस सरकार ने दिया ना भाजपा ने। इस सरकार ने तो एक तीन काले कानून ला के और किसानों को असमंजस की स्थिति में डाल दिया था। तेरह महीने, साढ़े तेरह महीने मैं खुद बैठा रहा गाजीपुर में, मैंने खुद उस आंदोलन का हिस्सा रहा।
हम्म,
और ये सरकार सबसे निकम्मी और नकारा सरकार है। मैं इसे ये कह सकता हूँ कि भ्रष्टाचारी है। भाजपा का मतलब भ्रष्टाचारी जनता पार्टी, भाजपा का मतलब बलात्कारी जनता पार्टी। बलात्कार भी करते हैं इनकी पार्टी में, देखिए कितने सारे लोग हैं, इनकी IT cell के कुत्ते करते हैं। उसमें एक बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में कराना लड़की करे करा, तो ये क्या किसानों को देंगे? किसानों की लागत मेहनत का उचित दाम देने की गारंटी दी थी इन्होंने कि देंगे, अब नहीं दिया। और हाँ, मुआवजा क्या भाई, ये कुछ भी नहीं दे सकते।
मुआवजा 700 जो शहीद किसान हुआ, सरकारी नौकरी भी नहीं दी गई,
साथ ही भाई साहब साढ़े आठ सौ किसान शहीद हुए हैं, सात सौ कौन कह रहा है?
ये तो मोदी जी का आंकड़ा है।
हाँ, उनका आंकड़ा तो भाई किसानों का आंकड़ा देखो ना, वो साढ़े आठ सौ किसानों का ये कत्ल कर चुकी है सरकार, और फिर इससे उम्मीद लगाना ठीक नहीं है। अब तो कूच करो, जहां अपने ही राजधानी में, अपने भारत की राजधानी दिल्ली में नहीं आ सकता किसान, तो ये उसका मतलब सरकार कौन है? या कहीं ना कहीं आतंकवादी है, देशद्रोही है, है?
बॉर्डर पे नुकीले तार हैं, बॉर्डर पे नुकीले तार हैं,
हाँ, तो बॉर्डर बना दिया, मतलब दिल्ली अलग है एक देश है।
धारा 144 लागू है हर जगह,
एक सौ चवालीस धारा कहाँ से लागू कर दी भाई?
इंटरनेट बंद कई जिलों में, किसान की आवाज़ बुलंद ना हो।
क्यों कर दी, क्यों करी? नहीं, कौन है, कौन? तो किसान के आतंकवादी है, देशद्रोही है, ये देशद्रोही है सरकार। हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है, हमारा संविधान हमें इजाज़त देता है अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी का, और ये सरकार हमारे मौलिक अधिकार नहीं देना चाहती है, शोषण कर रही है, कहीं धर्म मजहब के नाम पे, कहीं जात पात के नाम पे, कहीं किसी के नाम पे। ये पहली सरकार है जिसने, इसने तो वो देखा नहीं भारत रत्न, भारत रत्न ना हुआ, ऐसे लगा जैसे बर्तन बांट रहा हो भूतनी का ये है।
और सबसे बड़ी बात, किसान नेता पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी को दिया गया भारत रत्न।
अरे चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न आज क्या दिया है? आज से बीस साल पहले मिल जाना चाहिए था भारत रत्न, और ये कांग्रेस सरकार की कमी रही, ठीक है नहीं, और इसकी भाजपा सरकार की कमी रही।
हम्म।
अभी ये आप ये सोचते हैं कि भाई जाट ये खुश हो जाएंगे, है जाटों के नाम पे जाटों क्या कहा गया, क्या क्या कहा इन्होंने।
हम्म।
पहले जब तेरह महीने, साढ़े तेरह महीने किसान बैठे रहे तो जाटों क्या कहा कि आतंकवादी हैं, देशद्रोही हैं, ये खालिस्तानी हैं, ये पाकिस्तानी हैं, ये हलाला की पैदाइश है, ये न जाने किस किस की पैदाइश है। ऐसा बोला भाजपा के लोगों ने। और प्रधानमंत्री ने खुद कहा है ये आंदोलनजीवी, तो आंदोलनजीवी है ये किसान जो है जाट बता दिए, और इनकी बेटियों के साथ अन्याय हुआ।
आंदोलन जीवी
बताओ, जाटों की बेटियों के साथ अन्याय हो गया किसके? विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, जो देश के लिए गोल्ड मेडल लाई थी, जो भारत का सर फकर से ऊंचा उठा दी थी। भाई उन महिलाओं का, उन लड़कियों का, उन बेटियों का, जाटों की बेटियों का यौन शोषण हुआ, रेप करने की कोशिश की गई और छोटे बच्चों के साथ है मुद्दा दब गया।
मुद्दा दब गया, बृजभूषण चौड़े में घूम रहे हैं,
और ब्रजभूषण कहीं भी घूमे तो उसे भी दे दो एक भारत रत्न, उसे भी है भाई, इसे भारत रत्न देने की जरूरत है ब्रजभूषण सिंह को, क्योंकि देश का जो मुख्य न्यायाधीश है वो एफ आई आर दर्ज कराता है महिला खिलाड़ियों के लिए, मगर न्याय नहीं मिलता, इंसाफ नहीं मिलता।
मिल तो ही रहा है ना सबको, दिया तो जा रहा भारत रत्न।
इसका मतलब देश के सुप्रीम पावर, सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ा है ब्रजभूषण सिंह, दिखा दिया उसने, तो इसे भी भारत रत्न दो। और उन ग्यारह को दो, वो जातिवादी गुंडे जो है भूतनी के जो बलात्कार करते हैं बिल्किस बानो का, समझे, वो जो चुटियाधारी, वो जो चुटियां हैं जो देश को चूतिया बना रखा है धर्म मजहब के नाम पे, उन चुटियाओं के लिए कौन लिखता? हाँ, उसको भी देना है। किसको? ये जो है क्या नाम है, अमित शाह को भारत रत्न कौन देगा भाई? अमित शाह इन्हीं जातिवादी ग्यारह गुंडों को लिए लिखता है कि संस्कारी लोग हैं, बहुत सामाजिक लोग हैं, संस्कृति को बचाते हैं, है?
और गोदी मीडिया कुछ नहीं मिलना चाहिए।
और इनको मेरी बात तो सुन लो, उनका नंबर बाद में आएगा, उनका बाद में आएगा।
हाँ,
उनको तो ओयो में कमरे बुक करा रखे हैं, ओयो ओयो जो खोल रखे हैं, वहाँ जा रहे हैं भूतनी के ओयो में क्या करते हैं, हैं इनसे पूछो ओयो में क्या हो रहा है।
क्या? अच्छा,
अब पहले यहीं पे आ जाओ ना, ये जो ग्यारह जातिवादी गुंडों के लिए इसने कहा कि संस्कारी हैं, बलात्कारी को संस्कारी का, तो इसका मतलब है एक भारत रत्न तो भाई अमित शाह का भी बनता है।
हम्म,
और उनको जो बिल्किस बानो के बलात्कारी थे, जो छोटे छोटे बच्ची को मार दिया पटक पटक के, बिल्किस बानो के पेट में बच्चा होते हुए गर्भवती होने के बाद रेप किया गया, सात लोगों की हत्या, उनको जो मतलब कि आज़ाद कराने वाला गुजरात सरकार से वो है अमित शाह। अमित शाह को भारत रत्न दो, नरेंद्र मोदी को भी भारत रत्न दे दो, एक अडानी को भी दे दो कि पहली बार किसी प्रधानमंत्री को गिफ्ट में साढ़े आठ हजार करोड़ का विमान दिया अडानी ने, अडानी को भी भारत रत्न दे दो। डीएनए इनका कौन चेक करेगा? अमित शाह का, अडानी का, मोदी का। ये मुझे लगता है पिछड़े हुए भाई हैं, समझे। भारत रत्न को दो। और ये आदमी पता तुरंत राम को ले आता है ढूंढ के। इतने लोग कहते हैं जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, ये भूतनी का राम को ढूंढ लाता है।
किसान आंदोलन का क्या होगा?
हा? किसान आंदोलन का ही बता रहा हूँ, ये राम को ढूंढ लाएगा।
मगर इसकी फटती है, दाऊद इब्राहिम को नहीं ला सकता ये, राम को ले आएगा।
लोकसभा चुनाव है।
देखिए लोकसभा चुनाव किसान तो देने वाला नहीं है वोट इसे, मैं सही बता रहा हूँ। आप ये सोचोगे किसी को तमका दे दो, चौधरी चरण सिंह के नाम पे आपने तमका दे दिया, हो सकता है जिसका पिछवाड़ा लाल किया था ना, किसका, जयंत चौधरी का, याद है ना मथुरा में कैसे डाल के पिछली बार जब आंदोलन, अरे एकदम उछाल दिया था उसका पिछवाड़ा लाल गुड़ है।
हम्म कल्टी मार लिए हैं, अभी कल्टी मार के चले गए BJP में।
कल्टी कुछ नहीं है, ये तो वह है प्रोफेशनल लोग हैं, लोग हैं, ये दलाल हैं, दल्ले हैं, भड़वे हैं किसानों के।
क्या बोल रहे हैं जयंत चौधरी के बारे में आप?
हाँ ये ना, अरे इन्हें क्या अपनी कौन काय का गोद ले लिया।
BJP गोद ले लिया है, सीट मिल गया लोकसभा का, पार्टी में शामिल हो गए हैं।
हाँ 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 ये तो वो अनाथ था ये। हाँ इसका हेडपम्प तो छीन लिया था, हेडपम्प भी चलाने लायक नहीं छोड़ा इसको, है तो जाएगा कहाँ ये?
किसान घराने से आते हैं, उनका दादा का रत्न मिला, पोता देश संभालेंगे।
अरे कहीं किसान घराने से नहीं, और कुछ नहीं है, पोता कुछ नहीं है, पोता यहाँ जाएगा ना, इसका लंगोटा भी छिन जाएगा वहाँ। BJP वाले आरएसएस राष्ट्रीय समलैंगिक संघ, इसका लंगोटा भी उतार लेंगे, लोटा लंगोटा दोनों जाएगा।
जयंत चौधरी का करियर खत्म,
हाँ अरे भाई ये विदेश से पढ़ के आए, इसने कोई किसानी करी है? इसे क्या मालूम किसानों के बारे में, इसे क्या मालूम बहन बेटियों की इज्जत क्या होती है?
ये भी पलटू मार है।
हैं भाई पलटी को छोड़ो, जाट जानते हैं जाटों के अंदर कितना दर्द है, कितनी पीड़ा है, है जाट समाज की और भारत की बेटियों के साथ क्या अन्याय हुआ, उनके साथ शोषण करा, यही अमित शाह ने जूते मरवाए, उनको लाठियां पड़वाई, उसे आंदोलन नहीं करने दिया, रातों रात तंग किया गया पुलिस के माध्यम से, और शोषण हुआ वो अलग।
हम्म
तो जाटों की बेटियों के साथ कोई भी शोषण कर दे, जाट ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, समझे? भले ही ये भड़वागिरी कर रहा हो, करता रहे जयंत चौधरी, ये जाट जानते हैं जैसे जाट, एक बात सुन बताओ, जयंत चौधरी से जाट समाज नहीं है, जाट समाज से जयंत चौधरी हो सकता है, समझे ना?
हम्म हम्म
एक रात में न जाने कितने जयंत चौधरी पैदा कर देगा जाट समाज, समझे? तो इन्हें ये सोचो कि जाट वो तो भाई दुकान चलाने क्या है, उन्हें थोड़ी मतलब है जाटों से, ना किसानों से, ना देशवासियों से, उसे तो अपनी दुकान चलानी है, हैं?
आठ सौ से अधिक किसान शहीद हो गए, आवाज नहीं उठा पा रहे हैं।
ना तो उन्हें क्या मतलब, वो जाट मरे नहीं क्या? आठ सौ किसानों में कितने सिख मरे, कितने अन्य। मैं खुद रहा, मैं भी राजपूत समाज से हूँ, मैं भी किसान जाति से हूँ, मैं भी रहा। क्या ये कहो कि भाई सिर्फ जाति थे उस आंदोलन में या सरदार ही थे और जातियों के नहीं थे? भाई जो किसान कौम के, हर कौम का आदमी किसान है, हर कौम का आदमी बैठा था किसान, और किसानों का मजाक बना के उन्हें पाकिस्तानी का है कानून नहीं बनेगा, ये सरकार उड़ेगी।
क्या लगता है इस बार कानून बनेगा? सड़क पर कानून बनेगा? लंबी वार्ता चल रही है, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल बोल रहे हैं, क्या आश्वासन दे रहे हैं,
अरे वार्ता को छोड़ो, अरे पीयूष गोयल का बाप कभी किसानी करी हो? पीयूष गोयल तराजू बट्टे की नाजायज संतान है, ये तो तराजू बट्टा, इसे क्या मालूम किसान का है?
कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा कह रहे हैं,
कौन ये, कहाँ से उंडा मुंडा गुंडा आगे कृषि मंत्री है? घर का कुंडा सही करा ले, बहुत ज़्यादा कमा लिया तूने, समझे नहीं? भारत का कुंडा कहाँ बंद कर दिया, दिल्ली में नहीं घुसने दे रहे, यहाँ ताले लगा दिए हैं भारतवासियों के लिए। किसान अपने देश में अपने है आंसू गैस के गोले इनके आंसू निकालेंगे हम, किसान निकालेंगे, देश का हर भारतवासी निकालेगा।
आंसू के गोले छोड़े जा रहे हैं।
भारतवासी इनका भूत उतार देगा, वो भूतनी के हो, सुन ले हो। फिर मैं कहता हूँ भूतनी के वही है जो भय भूख भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं, भूतनी के हैं।
लखीमपुर खीरी में जो चढ़ाया गया था किसानों पर गाड़ी, आज तक न्याय नहीं मिल पाया दोषियों सजा नहीं पाया दोषियों को।
हाँ हाँ, न्याय कहाँ से मिलेगा? न्याय कहाँ से मिलेगा जब उसका बाप गृह मंत्री है, गृह राज्य मंत्री, उसकी औलाद इतनी बिगड़ेल है, इन भूतनी वालों के खिलाफ कोई सीडी, सीबीआई, ईबीआई, सीबी कुछ भी नहीं जाती है।
किसान लोग ये भी मांग करें दोषियों पर जांच हो और सजा मिले।
जांच किससे करोगे? चोरों से कहोगे, डकैतों से कहोगे? चोरों से ये कहोगे साहब हमारे घर में चोरी हो गई, चोर पकड़ के लाके, तो डकैतों से कहो हमारे घर में डाका पड़ गया।
ये लोग ये भी मांग कर रहे हैं कम से कम मनरेगा में जो काम करते हैं दो सौ दिनों तक काम मिले और कम से कम दिहाड़ी मजदूर ही जो होता है सात सौ रुपया मिले।
हाँ, कौन मांग रहा है?
किसान लोग मांग रहे हैं होना चाहिए,
किसान कहीं ना मांग रहे, किसान तो मालिक है देश का। तुम कब तक भीख मांगोगे इन भिखमंगों से जो पैंतीस पैंतीस साल खुद भीख मांगा हो? भूतनी का देश का प्रधानमंत्री बनता है, कहता मैंने बीस साल पैंतीस साल भीख मांगी, तो जिसके पास तजुर्बा भीख मांगने का, भीख ही तो मंगवाएगा। क्यों मांग रहे हो? तुम इस देश के मालिक हो, इस देश के रहनुमा हो, अन्नदाता हो, समझे? तुरंत कूच करो दिल्ली की ओर। दिल्ली तुम्हारी है, देश तुम्हारा है, तुम इस देश के मालिक हो। और ये ढोंगी पाखंडी चोर उचक्के लफंगे टुच्चे और ये आवारा, समझे रे, लफंगे बहन बेटियों को छेड़ने वाले, ये जितने भी दल्ले भड़वे देश को बेच रहे हैं, आरबीआई बेच दी, एलआईसी बेच दी, क्या नहीं बेचा, ट्रेन प्लान सब बेच रहे, और बहन बेटियों की असमत और इज्जत बेच रहे, ये क्या नहीं कर रहे। और इन्होंने मार्केट मंडी बना ली है। आप क्या समझ लो अभी क्या भेजा भारत के युवाओं को, कहाँ भेजा? इजराइल है। भारत का पढ़ा लिखा युवा इजराइल जा रहा है। कौन भेज रहा है? मोदी जी। क्या कर वहाँ स्वीपर, वहाँ टट्टी साफ करने जा रहे हैं वो पढ़े लिखो इंजीनियर डॉक्टर वाले टट्टी साफ करोगे वहाँ इजराइल में जाके। ये मोदी विकास है, ये भी सुगरू है ये।
रोजगार दे रहे हैं, रोजगार दे रहे हैं, नौकरी दे रहे हैं ना।
हाँ तुम भी चले जाओ, माइक छोड़ दो, ले जाओ, अरे झाड़ू भाई झाड़ू ले जाओ।
नौकरी लोग तो यही चाहते हैं ना, नौकरी यही तो मार हो रहा नौकरी के लिए।
तो भाई वो नौकरी तो भारत का भी शुरू हो गया। सतासी करोड़ लोग जब चावल और गेहूं पे पल रहे हो, चार किलो चावल चार किलो गेहूं पे पल रहे हो, तो इसका मतलब सतासी करोड़ तो भुखमरी कंगाल पे खड़े, कहाँ से भी शुरू हो गया। और ये आदमी आया कहाँ से है, समझे? ऐसा सबसे बड़ी बात है काय का
लोग बोले भगवान के अवतार हैं अब ये राम भगवान ला दिए ना मोदी जी।
कौन? हाँ वही तो कह रहा हूँ, ये राम को ला सकता है मगर दाऊद इब्राहिम को नहीं ला सकता। इब्राहिम से, दाऊद इब्राहिम से फटती है इसकी। ये ऐसा है विष्णु का अवतार, इसकी फटती है दाऊद इब्राहिम से, नीरव मोदी से, सुशील मोदी से, विजय माल्या से। इसके मुंह तक में आ गए हैं फंड, समझे? पूरा अटका के गए नीचे तक, आवाज नहीं निकलती है, इतना दिया फंड, समझ रहा क्या दिया फंड, फंड फंड फंड, और समझ लो क्या डाल दिया, इसकी आवाज नहीं निकलती, समझे? राम को ले आएगा, है, राम लला, शिव लला, कृष्ण लला, सब जगह ले आएगा। ज्ञान वापी में अटका दिए। अरे जो ईश्वर है भाई वो तो सर्वव्यापी है, वो कैसे कहाँ अटका रह सकता है, कहाँ दबा रह सकता है? इन्होंने मजाक बना दिया धर्म का। धर्म के नाम पर धंधा करने वाले भिखमंगे भिखारी हैं। किसानों को अब जरूरत है, और किसान कहीं अभी बौखला गया ना, अभी पता नहीं है। किसान जागरूक सही नहीं हो रहा, सही लोग ने कहीं ना कहीं दल्ले हैं किसानों के बीच में, तो दल्लागिरी कर रहे हैं भूतनी के भड़वे, समझे? किसान आंदोलन में दल्ले और भड़वे घुस गए हैं, कुछ राजनीतिक पार्टियों के कुत्ते घुस गए हैं जो किसानों की लागत मेहनत का उचित दाम नहीं है। मगर किसान अगर कहीं भड़बड़ा गया ना भूतनी के हो, जो खेत का सीना फाड़ के जो किसान अनाज उगाता है, और कहीं अनाज उगाने की जगह बारूद उगाने लगाना ये किसान, तो भूतनी वालों सब पिछवाड़ा अगवाड़ा सब उड़ा देगा, समझे? और ले आए ना अपने हल, हल जोत के ना, समझे, बीज डाल दिया तो फसल खड़ी हो जाएगी। भूतनी वालों कहाँ कहाँ भागते फिरोगे, समझे नहीं? ये देश का किसान बहुत खतरनाक है, इनको नहीं पता भी।
जी जी,
किसान तो साक्षात बहुत सीधा है, मगर जहाँ उसने अपना रौद्र रूप धारण कर लिया तो ये देख लेना भिखमंगे भागते फिरेंगे, ये ईल कील कुछ नहीं करेगी, समझे ना? फिर तो चील की तरह इनके ऊपर बरसेंगे, उठा उठा के ले जाएंगे ना। अभी तो गोरिल्ला वार करेगा किसान। ये भिखमंगे, इनकी औकात नहीं है। जो सरकार खुद डरी हुई है देशवासियों से, वो जीत कैसे जाएगी भाई? जो किसानों से अंदर नहीं आने दे रही, वो किसान कौन वोट देगा इन्हें? जो किसानों की एंट्री नहीं, जो किसानों के अधिकार नहीं देती, और ये कहते हैं हम विश्वगुरु हैं, चार सौ पार, ये कहते हैं चार सौ पार।
ये समझने वाला। जी जी,
ईवीएम हटाओ, देश बचाओ। ईवीएम का मतलब इलेक्शन बेईमान मशीन, इलेक्शन बेकार मशीन, इलेक्शन बर्बाद मशीन, इलेक्शन भ्रष्टाचार मशीन, इलेक्शन बलात्कार मशीन। ये देश के जनादेश का बलात्कार कर रही है, समझे? ये जवाब दे सरकार, जवाब दे भारत निर्वाचन आयोग, जवाब दे वो भूतनी के निर्वाचन आयोग, तेरी माँ की जिंदाबाद, ये जवाब दे कहाँ गई उन्नीस लाख ईवीएम? बता, जवाब देना, उन्नीस लाख ईवीएम कहाँ गई है? इसका कौन जवाब? ईडी क्यों नहीं जाते हो भूतनी की ईडियट ईडी पूछ भारत निर्वाचन उन्नीस लाख ईवीएम कहाँ गई? तेरे बाप की है? देशवासियों खून पसीने से उन्नीस लाख ईवीएम खरीदे गई थी, कहाँ गई? कोई चना मुरमुरा था क्या ईवीएम मशीन जो जेब में डाल के कोई गायब करके ले गया? भारत निर्वाचन आयोग कहता है हमारे यहाँ से ईवीएम मशीन गायब हो गई, तो गायब हो गई तो भाई कहाँ गई अभी? ईडी कहाँ गई? सीबीआई कहाँ गई? जांच करे। पुलिस कहाँ गई है?
ये
कितने ट्रकों में भर के गई होंगी उन्नीस लाख ईवीएम है?
ये बहुत बड़ा आवाज है इनका, ये बुलंद कर रहे हैं, देख सकते हैं।
इसका जवाब ईडी दे दे, सीबीआई दे, देश का गृह मंत्री दे, देश का प्रधानमंत्री दे, समझे? इसका जवाब खुद चोर है, लुटेरे हैं, आतंकवादी, देशद्रोही हैं, और वो हमें बताएंगे किसानों के सामने कीले, समझे नहीं? तो कीले सालों किले ठोंक देंगे तुम्हारे में, ये ध्यान रखना। अभी लेके नहीं आए किसान अपने हथियार, संभल अम्बल सब छीन ले आए ना, एक ने भी डाल दिया ना ठोक के, समझे ना, तो खोल देंगे पूरा सब दिमाग है। भारतवासियों के अधिकारों को, देश के लोकतंत्र को, संविधान को तुम खत्म करने पर तो ले हो। है, मैं फिर कह रहा हूं, आज भी सबसे ज्यादा जरूरत है लड़ने की ईवीएम के खिलाफ। और जो कह रहा हूं ना चार सौ पार, ये चालीस सीटें भी पार नहीं कर सकते अगर बैलेट पेपर पे आ गए तो, समझे। बैलेट पेपर पे आ गया ना, इनका हैंड है, समझे। ईवीएम जो है ना, इनके लिए संजीवनी बूटी है। ईवीएम गई है तो समझ लो भाजपा मर गई।
BJP गई।
हाँ, ये ध्यान रखना।
ये लड़ाई जो देख रहे हैं किसानों का, ये कोई आम लड़ाई नहीं है। वो लोग मन बनाकर आए हैं, अनाज लेकर आए हैं कि कई दिनों तक लड़ाई लड़ते रहेंगे।
देखिए देखिए देखिए, दो दो आदमियों की लड़ाई है, किसानों की और बेईमानों की। किसान राष्ट्रभक्त है, बेईमान सरकार है। किसान और बेईमानों के बीच लड़ाई है। देखते हैं किसानों के राष्ट्रभक्तों के साथ कौन आता है और सरकार बेईमान के साथ कौन है। बेईमान के साथ बेईमान खड़े हैं और राष्ट्रभक्तों के साथ, किसानों के साथ देश का हर आदमी खड़ा होगा। और वो आदमी खड़ा होगा जो अनाज खाता है वो किसान के साथ रहेगा, जो गोबर खाता है वो सरकार के साथ रहेगा। ये ध्यान रखना। अनाज खाते हो तो किसान के साथ रहो, गोबर खाते हो तो सरकार के साथ रहो। भारत जिंदाबाद था, जिंदाबाद और जिंदाबाद रहेगा। जिंदाबाद भारत।
देख सकते हैं क्रांतिकारी सोच, क्रांतिकारी विचारधारा, क्रांतिकारी Nanda bhai rajput जी।
चलो एक शेर और बोल देता हूँ भाई, क्रांति की जरूरत है, क्रांति खून मांगती है। और देख लेना, मैं फिर एक शेर बोलता हूँ कि वो गुलाम बड़े बुजदिल हैं, वो गुलाम बड़े बुजदिल हैं जो कहते हैं क्रांति बड़ी मुश्किल है, और क्रांति हर मुश्किल को आसान बना देती है। तानाशाह कितना भी मजबूत हो सके खाक में मिला देती है। ये समय आ गया खाक में मिलने का तुम्हारा।
और एक समय किसानों ने मोदी सरकार को झुकाया, तीन कृषि काला कानून को वापस करवाया गया था। और फिर वो समय आएगा, मोदी सरकार झुकेगा और MSP गारंटी कानून लागू होगा। आ, आपने समय दिया इसलिए बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल, जिंदाबाद भारत।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, जनता के हित में जरूर शेयर करें। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।